सोशल मीडिया पे वायरल होने वाला ये ice cube facial मैंने आज घर पे ट्राई किया, जिसके लिए जो इंग्रेडिएंट मैंने यूज किए हैं वो आसानी से आपको भी अवेलेबल हो जाएंगे आपके घर पे। मैंने यूज किया एक cucumber, उसको मैंने अच्छे से कद्दूकस कर लिया और उसके बाद उसका सारा जूस मैंने एक्सट्रैक्ट किया। एक्सट्रैक्ट करके मैंने उसको फ़िल्टर कर लिया, मतलब छान लिया और फिर उसमें मैंने ऐड किया यहाँ पे aloe vera powder, aloe vera leaf powder. आप यहाँ पे ग्रीन टी पाउडर भी ले सकते हो। तो मैं, मेरे पास ग्रीन टी इस समय अवेलेबल नहीं थी, तो मैंने एलोवेरा लीफ का जो पाउडर होता है एल्प्स गुडनेस का, मैं यहाँ पे यूज कर रही हूँ। उसको मैंने दो चम्मच इसमें ऐड करके अच्छे से मिक्स किया। उसके बाद ऐड किया यहाँ पे थोड़ा सा एलोवेरा जेल। आप चाहो तो प्लांट वाला एलोवेरा जेल भी ले सकते हो और अच्छे से उससे भी यही रिज़ल्ट मिलेगा आपको। फिर इन तीनों चीज़ों को मिक्स करने के बाद मैंने एक आइस ट्रे में इसको ट्रांसफ़र किया। इसको आप किसी कटोरी में भी अगर आप चाहो, आइस ट्रे नहीं अवेलेबल है तो आप किसी कटोरी में भी आप इसको डाल के आप इसका ice cube बना सकते हो। और ये सारा का सारा एक ही बार में मेरा यूज हो गया था। मेरे हिसाब से ये क्वांटिटी परफेक्ट है। तो मैंने इसको फ्रिज में फ्रीज होने के लिए रखा और थोड़ी देर बाद इसके ice cube रेडी हो गए। फिर मैंने इससे फेशियल स्टार्ट किया। फेशियल करने से पहले आप मेक श्योर कि स्किन एकदम क्लीन होनी चाहिए, स्किन पे कोई भी मेकअप नहीं होना चाहिए। उसके बाद आप इसको स्किन पे ट्राई करें। ये ice cube आपकी स्किन से डार्क सर्कल, डार्क स्पॉट और wrinkles की प्रॉब्लम है, श्रिंक पोर्स है, लार्ज पोर्स हैं, इन सभी प्रॉब्लम से आपके फेस को बचा के रखेगी। और साथ में एक्ने की भी जिनको दिक्कत है तो वो ये ज़रूर ट्राई करें रेमेडी। तो इसको आपको अपने स्किन पे अच्छे से राउंड राउंड करके आपको अपने स्किन को इससे मसाज करनी है। और जब ये ice cube फिनिश हो जाए तो उसके बाद आपको अपने हाथों की हेल्प से अपने स्किन पे हल्की हल्की मसाज करनी है, ताकि जो कुछ भी इसका गुडनेस हमारे स्किन पे लगी है वो हमारे स्किन के डीप लेयर तक जाए। इस तरीके से आपको अपने स्किन पे मसाज करनी है और बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। मैंने भी जब ट्राई किया तो मुझे इतना नहीं लगा, लेकिन जब ट्राई करने के बाद मैंने मॉर्निंग में अपना फेस देखा तो मुझे बहुत अच्छा रिजल्ट मिला। आपको किसी भी प्रकार की समस्या और डार्क सर्कल, डार्क स्पॉट, इसको ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा। आपको बेहतर से बेहतर रिजल्ट इससे मिलेगा जितना आपने सोचा भी नहीं होगा। देखने में बहुत सिंपल रेमेडी है, लेकिन ये जब रिजल्ट देखिए ना तो बहुत अच्छा लगेगा। देखिए मेरे रात में थोड़े से बम्प्स की प्रॉब्लम थी जो स्किन पे छोटे-छोटे हो गए थे, तो उससे मुझे निजात मिली। दूसरी बात, सुबह उठी तो चेहरा एकदम टाइट था, बिल्कुल भी लूज़ नहीं था, कोई भी अदर प्रॉब्लम नहीं दिखी, किसी भी तरह का साइड इफ़ेक्ट नहीं हुआ और बहुत ही ऑसम फील हो रहा था स्किन पे, अच्छा लग रहा था। क्योंकि फ़र्स्ट टाइम मैंने भी ये वाला फेशियल ट्राई किया है तो मुझे नहीं पता था कि ये इतना अच्छा रिजल्ट देगा। तो एक बार आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिएगा एंड फॉलो फॉर मोर।